हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। Welcome to trade on level. Last week जो मैंने nifty banknifty की रेंज बताई थी, उसी रेंज में nifty और banknifty की एक्सपायरी हुई है। और जो मैंने nifty और banknifty के एडवांस में वीकली लेवल्स दिए थे, उन्हीं लेवल्स के आसपास nifty और banknifty ने शार्प रिएक्शन दिया है और अच्छी ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी भी दी है, जो आप इस समय स्क्रीन में देख सकते हैं। और जैसा कि आप सभी को पता है, प्रीवियस कुछ दिनों में nifty banknifty में बहुत ही अच्छी बुलिश चाल देखने को मिली है, जिस वजह से मार्केट थोड़ा ओवरबोट लग रहा है। तो आज के वीडियो में हम थोड़ी चार्ट ट्रेडिंग देखेंगे और इसके साथ ही मैं आपको नेक्स्ट वीक के लिए इंपॉर्टेंट वीकली लेवल्स भी शेयर करूंगा। तो इस समय आप स्क्रीन में देख सकते हैं, ये nifty का चार्ट है और नीचे मैंने आरएसआई प्लॉट किया है। आरएसआई का इंडिकेटर हमें मार्केट के स्ट्रेंथ के बारे में बताता है और फिलहाल आप देख सकते हैं आरएसआई के इंडिकेटर में यहाँ पे डाइवर्जेंस हुआ है, लेकिन प्राइस एक्शन में फिलहाल किसी भी तरह का डाइवर्जेंस नहीं है। Nifty higher high, higher low, higher high, higher low और फिर से हायर हाई और फिर से अभी फिलहाल हायर लो ही nifty ने बनाया हुआ है। और आप देख सकते हैं nifty इस एक ट्रेंड लाइन पर सपोर्ट लेकर बार बार अपसाइड रैली को कंटिन्यू कर रहा है। तो जब तक nifty इस ट्रेंड लाइन के नीचे BREAKDOWN नहीं होता, तब तक nifty में किसी भी तरह की बड़े करेक्शन की उम्मीद नहीं है। लेकिन आरएसआई ने यहाँ पे डाइवर्जेंस दिया है, तो अगर nifty हावरली चार्ट में या फिर डेली चार्ट में इस ट्रेंड लाइन के नीचे BREAKDOWN करता है, उसके बाद में nifty में सेलिंग प्रेशर एक्टिवेट हो सकता है। इसलिए इस ट्रेंड लाइन पर खास ध्यान रखिए। लेकिन जब तक nifty के चार्ट में हायर हाई और हायर लो के पैटर्न बन रही है, तब तक किसी भी तरह की करेक्शन की उम्मीद मत रखिए। और अगर हम banknifty का चार्ट देखेंगे तो banknifty के चार्ट में भी आप देख सकते हैं आरएसआई ने डाइवर्जेंस दिया है, लेकिन प्राइस अभी भी हायर हाई और हायर लो बना रहा है और banknifty भी अपने ट्रेंड लाइन पर सपोर्ट लेकर फिर से अपसाइड रैली को कंटिन्यू कर रहा है। तो जब तक banknifty भी इस ट्रेंड लाइन के नीचे BREAKDOWN नहीं करता, हावरली क्लोज या फिर डेली क्लोज इस ट्रेंड लाइन के नीचे नहीं देता, तब तक banknifty में भी किसी भी तरह का सेलिंग प्रेशर ज़्यादा देर तक नहीं टिकेगा और फिर से वहाँ पे बाइंग प्रेशर आएगा और फिर से banknifty में अपसाइड रैली कंटिन्यू होगी। लेकिन जैसे ही banknifty इस ट्रेंड लाइन के नीचे BREAKDOWN करेगा तो वहाँ पर सेलर्स एक्टिवेट हो सकते हैं। और उस समय कौन से LEVEL होंगे जिसके नीचे हमें लॉन्ग्स को अवॉइड करना है, वह लेवल्स भी हमारे वीकली लेवल्स के साथ जरूर कंबाइन करेंगे। तो अब देख लेते हैं नेक्स्ट वीक के लिए nifty और banknifty के कौन से LEVEL इंपॉर्टेंट है और कौन से LEVEL पे फोकस करना है। पहले nifty देख लेते हैं। नेक्स्ट वीक के लिए nifty में 21,840 का LEVEL, यह LEVEL एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करेगा। अगर nifty इस LEVEL पर ब्रेकआउट देता है और 15 मिनट क्लोजिंग देता है इसके ऊपर, तो ऊपर में nifty 22,050 के LEVEL को टच करने की कोशिश करेगा। लेकिन अगर nifty को 21,840 के आसपास रेजिस्टेंस मिलता है और nifty यहाँ से रिवर्स करता है, तो nifty में सेलिंग प्रेशर एक्टिवेट हो जाएगा और नीचे में nifty 21,580 के LEVEL को टच करने की कोशिश करेगा। और अगर nifty को 22,050 के आसपास भी रेजिस्टेंस मिलता है और nifty यहाँ से रिवर्स करता है तो यहाँ से भी nifty में अच्छा सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है और nifty फिर से 21,840 के LEVEL को टच करने की कोशिश करेगा। 22,050 के ऊपर किसी भी तरह के शॉर्ट में एंट्री मत करिए। एक बार nifty इस LEVEL के ऊपर सस्टेन करता है, उसके बाद फिर से रिवर्स करता है, तो वहाँ पे आप जो नियर बाय स्विंग आई है उसका स्टॉप लॉस लगा के शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। और अगर नेक्स्ट वीक के सपोर्ट की बात करें तो 21,580 का LEVEL, यह LEVEL nifty के लिए नेक्स्ट वीक में एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा। अगर nifty को इस LEVEL के आसपास सपोर्ट मिलता है और nifty यहाँ से रिवर्स करता है तो nifty में फिर से शॉर्ट कवरिंग एक्टिव हो जाएगी और ऊपर में nifty 21,840 के LEVEL को टच करने की कोशिश करेगा। लेकिन अगर nifty 21,580 के नीचे BREAKDOWN देता है और 15 मिनट क्लोजिंग देता है इसके नीचे, तो सेलिंग प्रेशर एक्टिवेट हो जाएगा और नीचे में nifty 21,370 के LEVEL को टच करने की कोशिश करेगा। 21,370 यह LEVEL नेक्स्ट वीक के लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा और इस LEVEL के नीचे आपको किसी भी तरह के लॉन्ग में एंट्री नहीं करनी। इस LEVEL के नीचे nifty में अच्छा सेलिंग प्रेशर एक्टिवेट हो सकता है, लेकिन अगर nifty 21,370 के आसपास सपोर्ट लेकर यहाँ से रिवर्स करता है तो nifty में फिर से शॉर्ट कवरिंग एक्टिव हो जाएगी और ऊपर में nifty 21,580 के LEVEL को टच करने की कोशिश करेगा। तो नेक्स्ट वीक के लिए आप इन लेवल्स पर खास वॉच रखिए, 21,840 का रेजिस्टेंस और 21,580 का सपोर्ट। nifty के बाद अब banknifty देख लेते हैं। banknifty में नेक्स्ट वीक के लिए 48,520 का LEVEL, यह LEVEL एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करेगा। अगर banknifty इस LEVEL के ऊपर सस्टेन करता है और 15 मिनट क्लोजिंग देता है तो banknifty में बाइंग प्रेशर और भी एक्टिवेट हो जाएगा और ऊपर में banknifty 49,090 के LEVEL को टच करने की कोशिश करेगा। 49,090 का LEVEL, यह LEVEL नेक्स्ट वीक के लिए एक सेकेंड इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करेगा। अगर banknifty इस LEVEL के आसपास रिवर्स करता है तो banknifty में सेलिंग प्रेशर फिर से एक्टिवेट हो जाएगा और फिर से banknifty 48,520 के LEVEL को टच करने की कोशिश करेगा। लेकिन अगर banknifty 48,520 के LEVEL को क्रॉस नहीं कर सकता और इस LEVEL के आसपास banknifty को रेजिस्टेंस मिलता है तो banknifty में सेलिंग प्रेशर एक्टिवेट हो जाएगा और नीचे में banknifty 47,800 के LEVEL को टच करने की कोशिश करेगा। 47,800 का LEVEL, यह LEVEL नेक्स्ट वीक के लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा। अगर banknifty को इस LEVEL के आसपास सपोर्ट मिलता है तो फिर से banknifty में बाइंग प्रेशर एक्टिवेट हो जाएगा और banknifty ऊपर में 48,520 के LEVEL को टच करने की कोशिश करेगा। लेकिन अगर banknifty 47,800 के नीचे BREAKDOWN करता है और 15 मिनट क्लोजिंग देता है तो banknifty में सेलिंग प्रेशर एक्टिवेट हो जाएगा और नीचे में banknifty 47,230 के LEVEL को टच करने की कोशिश करेगा। 47,230 के नीचे आपको किसी भी तरह के लॉन्ग में एंट्री नहीं देखनी, क्योंकि इस LEVEL के नीचे banknifty में अच्छा सेलिंग प्रेशर एक्टिवेट हो सकता है।
अगर banknifty 47,230 के आसपास सपोर्ट लेता है और यहाँ से फिर से रिवर्स करता है तो banknifty में फिर से शॉर्ट कवरिंग एक्टिव हो जाएगी और ऊपर में banknifty फिर से 47,800 के LEVEL को टच करने की कोशिश करेगा। तो नेक्स्ट वीक के लिए आप इन LEVEL पर खास वॉच रखिए। 48,520 का रेजिस्टेंस और 47,800 का सपोर्ट। 15 मिनट के चार्ट में आपको इन LEVEL को प्लॉट करना है, कंफर्मेशन के लिए क्लोजिंग का वेट करना है और जिस साइड ब्रेकआउट आता है या फिर जिस साइड BREAKDOWN आता है उसी साइड उसमें ट्रेडिंग की अपॉर्चुनिटी देखनी है। और अगर आपने अभी तक मेरे प्राइस एक्शन का पॉडकास्ट नहीं देखा है तो आप उस पॉडकास्ट को जरूर देखिए। उसकी मदद से आप ये समझ सकेंगे कि किस तरह से आपको प्राइस एक्शन को समझना है, किस तरह से ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी को फाइंड करना है और किस तरह से छोटे स्टॉप लॉस के साथ में आपको अच्छी ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। आशा करता हूँ इन LEVELS की मदद से नेक्स्ट वीक में भी आपको अच्छी ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी। Thank you for watching this video. जय माता दी।